नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं हूं प्रियदर्शन। राजनीतिक उथल-पुथल से लगातार जूझ रहे Bihar में एक और बड़ा राजनीतिक घटनाक्रम होने जा रहा है और इस बार इस राजनीतिक उथल-पुथल के शिकार हो रहे हैं राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव। जी हां, लालू प्रसाद यादव का राष्ट्रीय जनता दल एक बड़े राजनीतिक उथल-पुथल का में बचने वाला है और वहां इस बार राष्ट्रीय जनता दल के Bihar प्रदेश के अध्यक्ष की कुर्सी पर तलवार लटक गई है। आप सही सुन रहे हैं, Bihar प्रदेश के जो राष्ट्र जो अध्यक्ष हैं Jagadanand Singh, Jagadanand Singh की कुर्सी उनकी जाने वाली है और उनकी जगह पर अब नए अध्यक्ष की ताजपोशी होने वाली है और इसके लिए Lalu Yadav की पार्टी ने पूरी तैयारी कर ली है। कहा जा रहा है कि Tejashwi Yadav भी इस पर सहमत हो चुके हैं और महज कुछ महीने ही प्रदेश अध्यक्ष का प्रभार संभालने वाले Jagadanand Singh की अब विदाई की तैयारी कर ली गई है। उनकी जगह अब नए अध्यक्ष के रूप में जिन लोगों के नाम की सबसे ज्यादा चर्चा है और माना जा रहा है कि तय है, उसमें राज राजद के वरिष्ठ नेता अब्दुल बारी सिद्दीकी का नाम सबसे ऊपर चल रहा है। अब्दुल बारी सिद्दीकी को Bihar प्रदेश राजद का अध्यक्ष बनाया जा सकता है। उनके अध्यक्ष बनाने को लेकर के लालू प्रसाद यादव और Tejashwi Yadav की सहमति की बातें की जा रही हैं और रूठे जगदानंद को अब पार्टी के Bihar प्रदेश के अध्यक्ष की कुर्सी से हटाने की पूरी तैयारी कर ली गई है। दरअसल राजद के इस बार के जो अध्यक्ष बनाए गए थे Jagadanand Singh, उन्हें अध्यक्ष बनने के बाद से ही लगातार राष्ट्रीय जनता दल में उनको लेकर के एक असंतोष देखा जा रहा था। Jagadanand Singh प्रदेश का अध्यक्ष का प्रभार तो संभाल चुके थे, लेकिन वे लगातार अब जो Bihar प्रदेश अध्यक्ष की कुर्सी patna में भी रहती है वहां से वो हटे हटे थे। वो पहले एक महीने तक अपने गांव में रहे, बाद में वो दिल्ली में Lalu Yadav से मिले और उसके बाद यहाँ तक स्थिति हुई कि उनके बेटे जो सुधाकर सिंह Bihar में कृषि मंत्री थे, उन्होंने भी अपने मंत्री पद की कुर्सी छोड़ दी और यहीं से जो पार्टी में उथल-पुथल की स्थिति देखी गई, उसके बाद से यह तय माना गया कि Jagadanand Singh अपनी कुर्सी छोड़ेंगे। और अब जो खबर सामने आ रही है उसके अनुसार Jagadanand Singh को कुर्सी से हटाने की तैयारी कर ली गई है। उनकी जगह अब राजद के वरिष्ठ नेता अब्दुल बारी सिद्दीकी को Bihar प्रदेश राजद अध्यक्ष की कुर्सी सौंपी जा सकती है। दरअसल अब्दुल बारी सिद्दीकी राजद के वरिष्ठ नेता हैं। वे वर्ष 2003 से वर्ष 2010 तक Bihar प्रदेश राजद का अध्यक्ष पद संभाल चुके हैं। विधानसभा में नेता विरोधी दल चुने जाने के बाद उन्हें अपने प्रदेश अध्यक्ष की कुर्सी छोड़नी पड़ी थी और फिर यानी कि वर्ष 2019 तक वो लगातार पार्टी में अलग-अलग पदों पर सक्रिय रहे थे। सिद्दीकी को अब एक बार फिर से बड़ी जिम्मेदारी दी जा रही है और अब्दुल बारी सिद्दीकी के बारे में कहा जा रहा है कि उनको इसी महीने के आखिरी सप्ताह तक राजद प्रदेश अध्यक्ष की कुर्सी मिल सकती है। दरअसल अगर हम अब्दुल बारी सिद्दीकी की बात करें तो अब्दुल बारी सिद्दीकी इसके पहले भी सात साल तक Bihar प्रदेश राजद अध्यक्ष की कुर्सी संभाल चुके हैं। वो कई वर्षों तक विधायक रहे हैं। वो पिछला विधानसभा चुनाव भाजपा के उम्मीदवार से तो हार गए थे, लेकिन उसके पूर्व तक वो लगातार अलग अलग Bihar विधानसभा और Bihar विधान परिषद में अब निर्वाचन उनका होते आया है और उनकी जो वरिष्ठता है उसे देखते हुए पार्टी में जो यादव मुस्लिम समीकरण है, यादव मुस्लिम समीकरण को साधने की नियति के तहत अब्दुल बारी सिद्दीकी को Bihar प्रदेश राजद का अध्यक्ष बनाने की चर्चा चल रही है। कहा जा रहा है कि Jagadanand Singh ने दो दिन पहले ही Lalu Yadav से दिल्ली में मुलाकात की। उन्होंने मुलाकात करने के बाद वे वापस Bihar आए और अपने जिले कैमूर लौट चुके हैं। वो patna कार्यालय नहीं गए थे, जिस प्रकार जिस कारण से राजद का जो संगठनिक कामकाज है वह लगातार प्रभावित चल रहा है और उनकी नाराजगी को देखते हुए यह माना जा रहा है कि उन्होंने कहा है कि मैं स्वास्थ्य कारणों से Bihar प्रदेश राजद अध्यक्ष की कुर्सी छोड़ रहा हूं, जिस पर Lalu Yadav और Tejashwi Yadav भी सहमत हो गए हैं और उनकी जगह अब राजद के वरिष्ठ नेता अब्दुल बारी सिद्दीकी को Bihar प्रदेश राजद का अध्यक्ष बना करके मुस्लिम यादव समीकरण, यानी कि जो Lalu Yadav का एमवाई समीकरण है, उस एमवाई समीकरण को मजबूत करने की दिशा में एक प्रयास के रूप में माना जा रहा है। तो आगे आने वाले सप्ताह में अब्दुल बारी सिद्दीकी की Bihar प्रदेश राजद अध्यक्ष के रूप में ताजपोशी लगभग लगभग तय मानी जा रही है। उनके नाम की आधिकारिक घोषणा बहुत जल्द होने वाली है और इस तमाम अपडेट्स के लिए कि राजद के प्रदेश अध्यक्ष की नई कुर्सी को किस दिन अब्दुल बारी सिद्दीकी को की ताजपोशी होगी, आप हमारे साथ बने रहिए news4Nation पे।